So hello friends, welcome back to Apna College. तो आज जो हम क्वेश्चन देखने वाले हैं उसका नाम है परम्यूटेशंस। तो परम्यूटेशंस क्या होता है? परम्यूटेशंस होते हैं अरेंजमेंट, यानी कि अगर मैंने आपको एक एरे दी है नंबर्स की, तो उन नंबर्स के जितने भी अरेंजमेंट्स होंगे वो आपको फाइंड आउट करने हैं, उन्हें हम परम्यूटेशंस बोलते हैं। तो देखते हैं प्रॉब्लम क्या है हमारे पास। तो हमें एक एरे गिवन है जिसके अंदर डिस्टिंक्ट इंटीजर्स होंगे। डिस्टिंक्ट इंटीजर्स यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड होने वाला है, क्योंकि जो अप्रोच हम अभी देखने वाले हैं वो डिस्टिंक्ट इंटीजर्स के लिए लगेगी, यानी कि एरे में नंबर्स जो है वो डिस्टिंक्ट होने चाहिए, कोई भी रिपीट नहीं होना चाहिए एलिमेंट। उस केस में हम अभी सॉल्व करेंगे, बाद में हम देखेंगे जनरल एरे के लिए हम कैसे कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है कि एक एरे जो हमें एरे गिवन है उसकी हमें सारे परम्यूटेशंस रिटर्न करा देने हैं और किसी भी ऑर्डर में हो सकते हैं। तो एक सैम्पल टेस्ट केस देखते हैं फटाफट। तो अगर सैम्पल टेस्ट केस मान लो वन टू थ्री है, तो यहाँ पे कितने अरेंजमेंट्स बन सकते हैं इसके? थ्री फैक्टोरियल देख भी सकते हो यहाँ पे थ्री फैक्टोरियल यानी कि सिक्स, तो यहाँ सिक्स अरेंजमेंट्स बन रहे होंगे यहाँ पे, क्योंकि one two three, one three two, two one three, two three one, three one two, three two one. तो यहाँ पे जितने भी परम्यूटेशंस पॉसिबल थे वो मैंने यहाँ पे लिख दिए। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो एक और एग्जाम्पल में अगर हमें ज़ीरो वन एरे गिवन है तो हम क्या रिटर्न कर देंगे, ज़ीरो वन एंड वन ज़ीरो। और तो कोई permutation पॉसिबल नहीं है ना, यही सारे यूनिक परम्यूटेशंस होंगे। तो हमें क्या करना था, यूनिक परम्यूटेशन उसके रिटर्न कराने हैं। तो अभी जब आपने जैसे क्वेश्चन सुना तो अब अपने दिमाग के घोड़े दौड़ाओ और सोचो कि क्या-क्या हम यूज़ कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें यूज़ करते हैं, कर सकते हैं हम इसमें। कुछ रिकर्जन से यूज़ कर सकते हैं, कुछ लूप्स यूज़ कर सकते हैं, या इनबिल्ट फंक्शन यूज़ कर सकते हैं। ऐसे सोचो कि क्या ऐसे सॉल्व कर सकते हो ये क्वेश्चन। इसमें इनबिल्ट फंक्शन भी होता है C plus plus S T L library में, वो हम एंड में देखेंगे एकदम कि अगर मान लो आपके पास टाइम कम है और आपको बस जल्दी से कोड करना है तो आप फटाफट आपने इनबिल्ट फंक्शन का यूज़ कर लिया ना, आपने कोड कर दिया और आपके फिर टेस्ट केस भी पास हो जाएंगे। तो वो भी तरीका होता है, लेकिन पहले हम देखेंगे कि रिकर्सिवली हम इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं ताकि हमें कॉन्सेप्ट समझ आए एंड हमें समझ आए कैसे रिकर्जन इस क्वेश्चन में काम कर रहा होगा। तो आइडिया क्या होगा इसके पीछे कि मान लो अगर आप इंडेक्स आई डी एक्स पे हो एंड हमें क्या करना होगा कि हमें उस इंडेक्स पे जो एलिमेंट होगा उससे स्वैप करना होगा आगे वाले इंडेक्स से, एंड हमें ये चीज़ भी इंश्योर करनी होगी कि हम डुप्लीकेट्स ना बनाएं। मान लो अगर आप one two three four five array आपके पास एंड आप थ्री पे हो अभी, तो आप थ्री को स्वैप कर सकते हो फोर से, थ्री को स्वैप कर सकते हो फाइव से। तो इस केस में आपके पास permutation आने लगेंगे। तो अब एक चीज़ क्लियर हो गई है कि परम्यूटेशंस में कि अगर आप आई डी एक्स इंडेक्स पे हो तो आपको आगे वाले एलिमेंट से रिकर्सिवली स्वैप करना है, क्योंकि जब भी आप स्वैप करते हो तो आपके पास एक नई permutation आती है एंड आपको ये इंश्योर करना है कि बस डुप्लीकेट्स ना बने।
तो अब उस केस में क्या होगा, तो सूडो कोड किस तरह का होगा कि मान लो अगर तो आप एंड वाले एलिमेंट पे हो तो अब सूडो कोड क्या होगा, तो सबसे पहले तो बेस केस देखना होगा। तो बेस केस में क्या होगा, अगर आप वेक्टर के या एरे के एंड में हो तो मतलब आपने उस वेक्टर का या एरे का permutation जनरेट कर लिया है। एंड जब आपने permutation जनरेट कर लिया है तो उसको आंसर वाली वेक्टर में डाल दोगे आप कि आपने आंसर भी स्टोर कर लिया। एंड मेन पार्ट क्या होगा कोड का कि अगर आप आई डी एक्स इंडेक्स पे हो तो आप क्या करोगे, आई डी एक्स से एंड तक जाओगे एंड सारे नंबर स्वैप करोगे एंड फिर अगले इंडेक्स के लिए सॉल्व करोगे, फिर वापस स्वैप कर दोगे कि एरे जो है आपकी दोबारा रिस्टोर हो जाए। ठीक है, तो थोड़ा थोड़ा आपका इंट्यूशन आने लगा होगा। तो अभी हम पहले कोड भी देखेंगे और एक बार पहले कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में सोचते हैं कि मान लो आपके पास एन डिस्टिंक्ट नंबर्स है तो उनके तो एन फैक्टोरियल परम्यूटेशंस होंगे एंड एन फैक्टोरियल परम्यूटेशंस अगर आपको प्रिंट कराने हैं तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी तो एन फैक्टोरियल होने ही वाली है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि अगर आप सोचो कि अगर आपको मैं बोलूँ कि क्या मैंने एक ऐसा algorithm बना दिया कि मुझे जो सारे परम्यूटेशंस वो एन फैक्टोरियल से कम में दे देगी, मान लो एन स्क्वायर में दे देगी, आपके दिमाग में क्या आना चाहिए कि एन फैक्टोरियल तो सारे परम्यूटेशंस होंगे ही, तो सारे permutation जनरेट कराने के लिए मुझे एन फैक्टोरियल टाइम तो लगने ही वाला है। मैं जितना ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ करूं लेकिन एन फैक्टोरियल से तो कम मैं नहीं कर पाऊंगा क्योंकि एन फैक्टोरियल परम्यूटेशंस तो पॉसिबल है ही। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यहाँ पे इस कोड की होगी एन फैक्टोरियल। तो अब हम इसका कोड देखते हैं। तो कोड में सबसे पहले तो हमें इनपुट लेना होगा, तो यहाँ पे एन होगा हमारा वेक्टर का साइज एंड हमने एक एन साइज का वेक्टर बना लिया एंड एन इंटीजर्स जो है इनपुट ले लिए। तो यहाँ पे हमने एन इंटीजर्स इनपुट ले लिए। अब हम एक वेक्टर बनाएंगे आंसर का जिसके अंदर हमारा आंसर स्टोर होगा। ये ग्लोबली बना लेते हैं ताकि हमें बाद में दोबारा दोबारा पास ना करनी पड़े। एंड हम क्या करेंगे, परम्यूट ए में एंड इनिशियली हम ज़ीरो पे होंगे। उसके बाद हमारा जो आंसर वेक्टर होगा उसमें आंसर होंगे हमारे, परम्यूटेशंस होंगे सारे, तो उसको प्रिंट कराना होगा। तो उसके एलिमेंट्स भी प्रिंट करा देते हैं। तो यहाँ पे हमने क्या करा, ये वेक्टर लिया, यहाँ पे ये हमने वेक्टर पास कर दिया, पास बाय रेफरेंस। तो सबसे पहले तो हम बेस केस लिखते हैं, if I D X equal to A dot size, तो उस केस में क्या होगा, आंसर में हम डाल देंगे ए को एंड यहाँ से रिटर्न कर जाएंगे। एंड मेन हमारा कोड क्या था, अभी हमने सूडो कोड में देखा था, I is less than A dot size, swap करा A of I comma A of I D X and आगे परम्यूट करने के लिए भेज दिया रिकर्सिवली, यहाँ पे I D X plus one.
एंड हमने फिर दोबारा यहाँ पे स्वैप कर दिया एंड हम यहाँ से रिटर्न कर गए। तो अब देखते हैं कैसे इसमें एक बार इसे रन करके देखते हैं आप, ये कोड चल रहा है या नहीं चल रहा। काफ़ी छोटा सा ही कोड था और ये काफ़ी बार आ भी जाता है या किसी क्वेश्चन में यूज़ हो जाता है जिसमें आपको permutation निकालने हो, तो इम्पॉर्टेंट भी उतना ही है। तो यहाँ पे हम थ्री वन टू थ्री देते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास सिक्स permutation निकल के आए, one two three, one three two, two one three, two three one, three two one, three one two. यही सारे पॉसिबल permutation थे एंड हमारा जो कोड है वो सही चल रहा है। अब हम यही चीज़ करने का शॉर्टकट देखेंगे, एक शॉर्टकट तरीका जो यही permutation निकाल देगा चुटकियों में एकदम। तो एस टी एल में एक ट्रिक होती है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले सॉर्ट करने हैं numbers and next permutation use करना है। नेक्स्ट permutation क्या करता है, जो उन नंबर्स होंगे उसका आपको नेक्स्ट permutation जनरेट करेगा वो नेक्स्ट ग्रेटर permutation एंड आपको रिटर्न कर देगा वो permutation. तो यानी कि आपने क्या करा, डू आंसर में पुश बैक करा नम्स जब तक नेक्स्ट permutation मिलता जा रहा है, यानी कि जब जब उस एरे का नंबर चेंज करके आपको एक नया permutation मिल सकता है, कुछ एक नेक्स्ट ग्रेटर permutation मिल सकता है, तब तक नेक्स्ट permutation permutation बनाता जाएगा एंड आपके पास permutation आते रहेंगे। तो ये पूरी चीज़ एन फैक्टोरियल में हो जाएगी एंड बहुत ही तीन लाइनों में आपका कोड खत्म हो गया। इसकी भी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी एन फैक्टोरियल ही होगी, जैसा कि आपको पता ही है कि अगर एन फैक्टोरियल permutation होंगे तो एन फैक्टोरियल से कम में कैसे करोगे ना आप। तो एक बार इसका भी फटाफट कोड देख लेते हैं। यहाँ पे जब मैंने इनपुट लिया तो यहाँ पे मुझे परम्यूट वाला फंक्शन नहीं कॉल करना, मुझे क्या करना है, सॉर्ट करना है अपना array and do while loop लगा देना है, answer dot push back nums. कब तक, जब तक इसके permutation पॉसिबल होंगे। तो नेक्स्ट permutation क्या करेगा, उन नंबर्स को रीअरेंज करके चेक करेगा, अच्छा इससे मैं एक और नया permutation बना सकता हूँ, तो वो बना के दे देगा हमें एंड इसको हम पूरा अपनी एरे वेक्टर पास कर देंगे। बस ये हो गया हमारा कोड, इतना सही था। इसको भी रन कर लेते हैं फटाफट। ओके, अच्छा तो ये नम्स नहीं था, यहाँ पे ए था, हमने नम्स लिख दिया गलती से। कंपाइल किया, ये कंपाइल हो गया। अब इसे रन कर लेते हैं, वन टू थ्री। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमने वन टू थ्री इनपुट दिया एंड यहाँ पे भी हमारे पास सिक्स permutation निकल के आ गए, one two three, one three two, two one three, two three one, three one two, three two one. तो ये तीन लाइनों में हमारा कोड हो गया, लेकिन हमने रिकर्जन से कॉन्सेप्ट सीखना भी ज़रूरी था, कैसे हमने ये चीज़ रिकर्जन से करी, कैसे स्वैप करते गए हम आगे आगे। जब भी स्वैप करा तो एक नया permutation मिला, तो हमने वहाँ से भी यूनिक permutation निकाल लिए थे, यहाँ से भी। अब ये जो क्वेश्चन था उसमें डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स थे, आगे आगे हम क्वेश्चंस देखेंगे जिसमें डिस्टिंक्ट नहीं होंगे एलिमेंट्स, रिपीट भी कर सकते हैं। तो अभी जो हमने क्वेश्चन देखा था उसमें एक कंडीशन थी कि सारे एलिमेंट्स डिस्टिंक्ट होंगे, कोई भी एलिमेंट डुप्लीकेट या फिर रिपीट नहीं हो रहा होगा। अब जो क्वेश्चन है उसमें ये वाली कंडीशन हट जाएगी। तो आपको एक नंबर दिया है, उसके अंदर डुप्लीकेट्स हो सकते हैं एंड आपको जितने भी यूनिक परम्यूटेशंस होंगे वो आपको प्रिंट कराने हैं। यूनिक permutation यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर जो पिछला हमने कोड लिखा था, अगर आप उसमें इनपुट दोगे लेट्स से वन टू टू, तो उसमें क्या होगा कि डुप्लीकेट्स आ जाएंगे, यानी कि one two two one two two ये दो बार आ जाएगा, two one two two one two ऐसे दो बार आ जाएगा, क्योंकि वो दोनों टूज़ को अलग अलग कंसिडर कर लेगा, बट इन दी एंड है तो वो सेम ही। तो वो डुप्लीकेट्स अवॉइड करने हैं हमें। तो जैसे एक सैम्पल टेस्ट केस देख लेते हैं, अगर वो था वन वन टू तो इसमें आउटपुट होगा one one two one two one and two one one. ठीक है, तो यहाँ पे कोई भी केस रिपीट नहीं होना चाहिए एंड वन टू थ्री तो सारे एलिमेंट डिस्टिंक्ट थे, तो ये तो नॉर्मली केस है। तो अब हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे? अब आपके मन में आ रहा होगा कि ठीक है कोई बात नहीं, अगर डुप्लीकेट्स बन जाते हैं तो उन्हें रिमूव कर दो, है ना, ये तो बहुत सिंपल है। सेट से रिमूव कर दो, सेट में डाल दो वो यूनिक कर देगा, मैप में डाल दो वो यूनिक कर देगा, या फिर सारे permutation सॉर्ट कर दो एंड फिर चेक कर लो डिस्टिंक्ट। बट वो सब तरीके तो ठीक है, वो तो एक ज़बरदस्ती करने का तरीका हुआ ना। हमें क्या करना है कि हम कुछ ऐसा सोच सकते हैं क्या कि हमारे डुप्लीकेट्स ही अवॉइड हो जाए, कि हमें डुप्लीकेट्स जनरेट ही ना करें हम, तो इससे काफ़ी ऑप्टिमाइज भी हो जाएगा हमारा कोड एंड हमारा बात भी बन जाएगी, है ना। तो इसका आइडिया क्या होगा इसके पीछे कि जब हम स्वैप कर रहे होंगे तब हमें ऐसी कुछ कंडीशन लगानी पड़ेगी जिससे हमारे जो डुप्लीकेट्स हैं वो अवॉइड हो जाए। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, सोचो कि अभी जैसे हम कर रहे थे यहाँ पे, तो यहाँ पे हमने थ्री थ्री से स्वैप कर रहे होंगे, थ्री फाइव से स्वैप कर रहे होंगे, बट यहाँ पे जब हमने थ्री को थ्री से स्वैप करा तो यहाँ पे हमारा जो केस था वो यहाँ पे डुप्लीकेट आ जाएंगे, क्योंकि इस वाले जो टेस्ट केस में होगा ये आगे आगे सॉल्व करते रहोगे तो ये डुप्लीकेट जनरेट करेगा, क्योंकि थ्री को थ्री से आपने स्वैप कर दिया एंड इस permutation को आपने अलग कंसिडर कर लिया, है ना। तो वो चीज़ अवॉइड करने के लिए ये जो थ्री और थ्री वाला जो स्वैप है वो नहीं होने चाहिए ऐसे स्वैप्स। तो उन स्वैप के लिए हम क्या करेंगे कि ये वाली बेस कंडीशन तो सेम ही रहेगी, if I D X equal equal to A dot size वाली। हम क्या कर सकते हैं, वो थ्री और थ्री स्वैप ना हो तो अगर A I equal equal to A of I D X है ना, तो हम कंटिन्यू कर देंगे कि जो सेम सेम एलिमेंट्स है वो स्वैप ना हो, बट एक बार तो वो केस हो ना, I is not equal to I D X, यानी कि एक बार तो चले ना वो कोड कि वन टू थ्री थ्री फाइव है तो वन टू थ्री थ्री फाइव भी तो हमें कंसिडर करना ही है ना। तो उस केस में हम आई अगर equal to A I D X होगा तो भी हम आगे कंटिन्यू करेंगे। आगे हमने स्वैप किया एंड दोबारा अपना जो हेल्पर फंक्शन था वो कॉल कर दिया। काफ़ी सिमिलर सा ही कोड है इसका भी।
अभी हम एक बार देख लेते हैं इसका कोड। तो अब हम इसका कोड देखते हैं। तो कोड में सबसे पहले तो हमें इनपुट लेना है, तो यहाँ पे हम फटाफट इनपुट भी ले लेते हैं। तो एक वेक्टर बनाया मैंने एंड इनपुट ले लिया। चलो अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो अब एक वेक्टर बना लेते हैं जिसमें हम ये जो permutation है वो स्टोर कर रहे होंगे। एंड हमने ये ए जो वेक्टर था वो परम्यूट फंक्शन में पास कर दिया। एंड हमें जब प्रिंट कराना होगा तो हम प्रिंट का भी लिख देते हैं। अभी हम फंक्शन लिख लेंगे। तो यहाँ पे ये जो है हमारा ये प्रिंट हो जाएंगे। तो अब हमें क्या करना है, बस हमें परम्यूट फंक्शन लिखना है। तो परम्यूट फंक्शन यहाँ पे हमें सारे permutation रिटर्न करेगा एंड इसके पास एक वेक्टर जाएगा नम्स का। तो यहाँ पे हम अभी देख रहे थे कि जैसे थ्री थ्री जो सिमिलर वाले जो नंबर्स हैं उन्हें अगर हम एक साथ क्लब कर दें तो हम बेटर एनालिसिस कर पाएंगे ताकि डुप्लीकेट्स ना हो। तो जो सिमिलर होंगे, तो जो उनसे एलिमेंट सिमिलर होंगे वो एक साथ कर देते हैं। उनके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे सॉर्ट लगा देंगे। तो यहाँ पे नम्स को सॉर्ट कर दिया एंड यहाँ पे वेक्टर ऑफ वेक्टर, यहाँ पे आंसर मैंने करा एंड रिटर्न आंसर। अब यहाँ पे हम एक हेल्पर फंक्शन की मदद लेते हैं, जैसा कि अभी हमने पहले भी देखा ही था। तो अब सबसे पहले हम यहाँ पे अपना हेल्पर फंक्शन लिख लेते हैं। तो हेल्पर फंक्शन में यहाँ पे ए पास होगा एंड यहाँ पे जो हमारा वेक्टर था आंसर वाला वो पास होगा एंड I D x पास होगा। तो अब अगर तो बेस केस क्या होगा, if I D x equal equal to A dot size, तो हम क्या करते थे, आंसर में डाल देते थे ये वाला permutation एंड रिटर्न कर जाते थे। Now for int I equal to I D x, I is less than A dot size, I plus plus. तब यहाँ पे जो कंडीशन होगी वो हमें देखनी है। तो I is not equal to I D x, यानी कि एक बार तो चले ना वो। एंड अगर A I equal equal to A of I D x है, यानी कि डुप्लीकेट है, उस केस में हम आगे नहीं करेंगे, यानी कि थ्री को थ्री से ही स्वैप नहीं करेंगे क्योंकि उससे कुछ होगा नहीं, बस डुप्लीकेट्स बनेंगे। एंड नॉर्मल अपना जैसे करते ही थे वैसे ही करना बाकी तो। तो अब एक बार इसको रन कर लेते हैं, G plus plus A dot C P P. तो कंपाइल हो गया, एक बार इसे रन करा। ओके, तो थ्री नंबर्स होंगे, वन टू टू। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी डुप्लीकेट यहाँ पे निकल के नहीं आया है। अगर आप पहले जैसे तरीके से ही करते तो यहाँ पे बहुत सारे डुप्लीकेट्स आ जाते, बट इस केस में यहाँ डुप्लीकेट नहीं आए हैं, तो यानी कि हमारा कोड जो है वो सही है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो एंड हम मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। बाय।